महराज मनु ने घर छोड़ा लेकिन आप ध्यान देना इस बात पर महराज मनु ने घर छोड़ा लेकिन महराज जनक ने घर नहीं छोड़ा क्यों कि महराज मनु को वेरागि नहीं हुआ और जनक जी सहेज वीराग मनु को मनु राग पंदो हो तुझी डिनदक चपोना पंदी पारीगों दिनदक चपोना सेचे गिहाद कू मखम दूड़ कुषिद दूखत पंदी तुखत चानदक कि अधा सब्सेदा गुम्हाम ाधू宝ा कि अज़े विराग रूप श्री जनक जी के मन में सहज वैराग्य है अज़े देखो कितनी अध्वुत बात है कि वैराग्य है तो घर छोड़ने की कोई आवश्चक्ता ही नहीं है और वैराग्य नहीं है तो त्याग करना चाहिए कि देखो त्याग और वैराग्य में अंतर है कि त्याग और वैराग्य में अंतर है त्याग क्रिया है वैराग्य मन की एक भावदशा है एक उधारन से बात इसकुष्ट हो जाएगी एक रेल गाड़ी के फस्क्लास के डिब्बे में पुराने जमाने की बात है कूपा में फस्क्लास के कूपे में एक महात्मा बैठे सामान सबूपर वाली सीट पर रखा प्रसन बैठे यात्रा कर रहे थे अगले स्टेशन पर गाड़ी रुकी एक सेठ जी आए उनके पास भी उतने ही सामान उनका भी उसी कूपे में रेजर्विशन सामने वाली बर्थ पर उन्होंने भी सब सामान रखा गाड़ी चल दी सेठ जी महात्मा को बार बार देखे न तो उन्होंने हाथ जोड़े न प्रणाम किया न सीता राम न राम राम न राधेश राम कुछ में देखे हैं मैं बास महात्मा बहुत देर तक उनकी सारी रिक भाशा सुनते रहें देखते रहें देरे देरों बास बिगड़ गया कल जुगा गया साध्मों को इसकी क्या जरूरत है साध्मों फसकरास के टिपे में इनने पहले तो रेल की जरूरत बैठे तो फसक्लास में और सामान भी यह आपका ही सामान होगा आत्मा जी बोले हाँ हाँ इतना सामान होगा फसक्लास का डिपा कहें के साध्मों जो उपदेश देना शुरू किया है यह तो हम लोगों की खास आदत है को उपदेश का मौका हम ब्यार्थ नहीं जाने देते मिल भर जाएं पर माहत्मा तव माहत्मा प्रसंदता पूर्वक शांत नहें कर सुनते रहे जो कल जुगा लिया संत बिगण गई माहत्मा जी ने अंत में कहा कि महारा सेथ जी से कि आज तो आपके उपदेश ने हमारी आँख खोल दे शेड़ जी बोले सत्संग खोल ही देता आँख इसलिए तो किया है तो क्या कह रहे थे आप शेड़ जी बोले हम्में आप में क्या अंतर केवल कपड़ों का अंतर बस कोई अंतर नहीं महात्मा मुझे ख्याल लखेंगे », हम भी आगे से, आपकी सिक्षा का मुझे पर बड़ा आसर हुआ, मित्रता कर ली महात्मा लिए, अगले स्टेंशन पर ट्रेन रुखी, महात्मा सेटजी से मुझे कि छलो बाहर घुम्याई, कि सेड़ी बुले सामान रखा है महात्मा बुले हमारा भी उतन नहीं रखा है चिंता मत कर चला गए प्लेट फार्म पर पानी पिया इधर उदर कुछ चर्चा की एक बेंच बेट गए सत्सन की चर्चा हो रही थी तब तक ट्रेन के चलने का समय हुआ गार्ड ने विसल बजा आती रहती गारियां जाने तो दूसरी आ जाएगी अरे महरा जमारा सामान रखा है महात्मा मुले उतन ही हमारा रखा है आम में तुम में कोई भेद है नहीं केवल कपड़े का भेद कपड़ा हम दे देंगे कपड़ा हम एक के दो करेंगे एक तुम पहने ना एक हम पहन ले नहीं अपने में और हम में अंतर बताओ हम में तुम में अंतर बताओ नहीं तो हाथ नहीं छोड़ेंगे उले महराज अंतर हैं अंतर हैं किया अंतर है उले हम अपना सामान और आपके पास भी सामान हैं आप अपने सामान को एक छण में छोड़ सकते हैं हम जिंदगी में नही नहीं छोड़ सकते हैं बस यह अंतर है जो एक शण में छोड़ दे वो वहराग्यवान है और जो कभी छोड़े ही नपाव है रोते दे के अपने लोग को श्री कवीरदाजी ने का मरा हुआ जिंदा को मारे यह तो बड़ा अचम भारे मरा हुआ अच्छा आपने कभी देता कि कोई मकान रो रहा हो किसी के लिए मकान नहीं रोता अब मकान के लिए अन्यक रोते मिल जाएं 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 जाए अच्छे इसलिए हम लोग सुनते हैं कि संत शरीर छोड़ देते हैं पर संत ही हैं जो सरीर छोड़ सकते हैं हमसे तो छोड़ा लिया जाता है अब छोड़ नहीं सकते हैं मौत कान पकड़ के एक तमाचा लगाती कि निकलो बाद मौत छुड़ा लेती है पर संत छोड़ देते हैं कभी संत जानते है कि बर्खास्त होने से इस्तीफा दे देना अच्छा है मौत कान पकड़ के बर्खास्त करें उसके पहले ही इस्तीफा दे देना अच्छा है छूटने के पहले छूट जाना अवसर है अनमोल काम कुछ ऐसा कर जा पाकर गुरु से ग्यान यार मरने से पहले मर जा अपने घट में बैठ निरंतर नहीं किसी के घर जा सीता राम नाम सुमिरन कर भवसागर से तर जा अज़ा भगवान ऐसे ही नहीं भेजते मौत को पहले नोटिस भेजते मान लो सफेद बाल हो गए नोटिस आ गया कि अब जाने के दिन आ रहे हैं तैयारी करो पर हद भी बड़ा भी चितर एक भी नोटिस नहीं मानता यह भगवान ने बाल सफेद किये यह कहता कोई बात नहीं हम काले करा ले इसके दिखते ही नहीं सफेद जब देखो तो काले भगवान ने आख में थोड़ी कमजोरी दी कि अब दिखना बंद हो रहा है बुड़ा का आ रहा है ए आधमी कहता कोई बात नहीं नहीं बत्ती लगवा लेंगी कान गड़वर हुआ बुले हम वाह सीन लगवा जब सारे नोटिस नकार दिये तब भगवान ने मौत ब्हेजी लेकिन जिनें राग नहीं होता वे छोड़े अगई बेठें अलग नहीं आए असंग है पर महराज मनु का राग नहीं छूट रहा है और जब राग नहीं छूटता तो अनुराग कैसे आए जनम गय हूँ हरी भगती बिनु एक बार हम एक डॉक्टर के पास गए डॉक्टर अहलू पे थी विधा के मरमग्य थे उन्होंने हमें देखा और हमसे कहने लगे आपको डाइविटीज है हमने का बहुत वर्षों से है तो बोले एक काम करना आप किसी ताविज गंडा विभूत यादी के चक्कर में मत पढ़ना यह मिटेगी नहीं आप तो दवा खाते रहना समय से और परिज करते रहना तो कंट्रोल में बनी रहेगी मिटेगी नहीं उन्होंने ये बात कही थी डाइविटीज के संदर्व में मुझे हर संदर्व में यही बात ठीक लगी जैसे डाइविटीज मिटेगी नहीं दवा खाओ परेज करो तो कंट्रोल में रहेगी कंट्रोल में बने रहेगी कंट्रोल में बने रहें हम बहुत सोचते हैं मिठाई न खाएं पर कई बार सोचते हैं आज खालें कल से बंद कर देंगे और वो कल कभी आता ही नहीं तो अगर वैराग नहीं हो रहा तो त्याग करो वहां रहो ही नहीं जहां मिठाई हो कुछ पर को वहां मिठाई गार वार मिठा रहें मिठाई